हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो कि आजकल Online exam हो रहे हैं और मोस्टली assignment based exam हो रहे हैं। तो बच्चे इतने तेज़ हो गए हैं कि उन्होंने इसमें भी चीटिंग करने का और अपने टीचर को फूल बनाने का तरीका ढूंढ लिया है। आप भी सोच रहे होंगे कि assignment based exam में कोई कैसे चीट कर सकता है या कैसे फूल बना सकता है, इसमें तो बस देख के और exam लिखना है, राइट? बट इसमें भी बच्चे इतने लेज़ी हैं कि वो लिखना ही नहीं चाहते। तो आज की वीडियो इसी के ऊपर है। तो आपको मैं बता दूं, मैं एक केमिस्ट्री का टीचर हूँ। अभी मेरा रिसेंटली एक exam था, मैंने exam पेपर अपलोड किया, उसके बाद बच्चों का मैसेज आया, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, sir can I write in ruled paper and draw the structure on white paper. मैंने कहा ओके, या there is no problem, आप कर सकते हो। तो इस बच्चे में शायद किसी चीज़ का डर था, उसने मुझे फ़ोटो भेजी और फ़ोटो में दिखाया कि उसने जिरेनियोल का ये स्ट्रक्चर बनाया है एंड टर्पिनियोल का ये स्ट्रक्चर बनाया है। तो जब मैंने फर्स्ट इंस्टेंट लुक दिया इसको तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा। मैं मैंने कहा वाह यार, हैंड राइटिंग तो बहुत अच्छी है। फिर मेरा थोड़ा ध्यान गया कि यार ये पेपर तो बॉन्ड पेपर की तरह लग रहा है, ये बच्चा तो बड़े महंगे पेपर के ऊपर लिख रहा है। फिर मेरा थोड़ा और ध्यान गया, यार ये स्ट्रक्चर इतने फाइन, फ्लॉलेस स्ट्रक्चर, लाइन की इतनी सीधी है और यहाँ देखो डॉटेड कितने वेल अरेंज्ड है। मैंने कहा ये चक्कर क्या है? मैंने मुझे लगा कि शायद ये पर्सन कुछ ना कुछ चीट कर रहा है या फूल कर रहा है मेरे को। तो मैंने उसको कहा कि कौन सी ऐप यूज़ कर रहे हो तुम इस चीज़ के लिए? तो पहले तो इसने इग्नोर किया, नहीं सर ये तो मैंने खुद बनाए हैं। फिर ये कहने लगा कि सर मैंने टैब पे बनाया है। अरे यार मेरा पंद्रह साल का केमिस्ट्री का एक्सपीरियंस है, मैं जानता हूँ कौन सा सॉफ्टवेयर होता है, एक कैमरा सॉफ्टवेयर है और ये कैमरा का स्ट्रक्चर नहीं लग रहा है, आप पता नहीं कौन सी ड्रॉ की बात कर रहे हो। तो फाइनली वो उसका शायद और डर बढ़ता गया जब मैंने उसे कहा कि मैं तो तेरे मार्क्स कट कर लूँगा। तब उसने कहा कि सर मैं एक उससे यूज़ कर रहा हूँ ऐप, तो उससे मैंने ये ड्रा किया है। मैंने कहा ज़रा हैंड राइटिंग ड्रा करके दिखा इसको। तो फिर उसने हैंड रिटन ड्रा किया फाइनली। और आप देखो कि ये हैंड राइटिंग और ये स्ट्रक्चर में कितना ज़मीन आसमान का फ़र्क है। बट ओके, चलो इस बच्चे को तो पता चल गया, लेकिन इसकी क्लास के दूसरे बच्चे मुझे फिर से मैसेज कर रहे हैं, sir can I write first question on blank page and rest on ruled paper. <laughs> तो मैंने कहा ठीक है, जो करना करो, मैं तो बस सीधा exam चेक करूँगा। अब फाइनली मुझे पता है ये कहाँ कहाँ चीट करने वाले और कैसी चीटिंग करने वाले हैं। और अब मैं आपको बताता हूँ एक बहुत बड़ी चीज़ कि बच्चे जो हैं ना वो असाइनमेंट लिख नहीं रहे हैं। एक ऐप आती है जो टेक्स्ट को हैंड राइटिंग में कन्वर्ट करती है, तो ये आपको मैं अब दिखाता हूँ ये कैसे करते हैं ये चीटिंग। तो दोस्तों अब मैं बताता हूँ कि ये कैसे असाइनमेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप सिंपली गूगल खोलिए और इसमें लिखिए text to handwriting, तो सौ तरह के लिंक्स खुल जाएंगे। मैंने इसमें पहला और तीसरा link ओपन किया है। तो आप देखिए ये पहला link है।
तो इसमें जैसे कुछ मैं लिखना चाहता हूँ तो पहले फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने ये साइड में एक खोला हुआ है टैब और इसमें से ये मैं कॉपी करता हूँ कमांड सी एंड then इसको ओपन करके यहाँ लिख देता हूँ, कर देता हूँ कमांड we. अब यहाँ पे मैं जाके सिलेक्ट करूँगा कि इंग्लिश में चाहिए या किसी और फ़ॉन्ट में चाहिए, ये इसमें डिफरेंट फ़ॉन्ट आपको मिल जाएंगे। प्लस आप इसमें अब एंटर भी कर सकते हैं, जैसे मैं मुझे यहाँ एंटर चाहिए, ये नीचे आ गया, ये कितनी स्पेस में चाहिए, तो ये ऐसे आप अरेंज कर सकते हैं असाइनमेंट। सीधा कॉपी करके गूगल से यहाँ पे पेस्ट कीजिए और उसको हैंड राइटिंग फॉर्म में कन्वर्ट कीजिए। यहाँ पे डिफरेंट इफेक्ट दिखा सकते हैं, scanner effect, shadow effect, so that कि ऐसा लगे कि हमने रियली में लिखा है इस चीज़ को। प्लस आप पेपर मार्जिन ऑन कर सकते हैं या ऑफ कर सकते हैं, पेपर में जो आप लाइन है या हटा सकते हैं या रख सकते हैं। तो इस वे से बच्चे असाइनमेंट लिख रहे हैं, एक्चुअली वो लिख नहीं रहे हैं, सिंपल कॉपी पेस्ट कर रहे हैं। तो एक तो हो गया ये। दूसरा आप देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। तो सिंपली यहाँ पे आप ये खोलेंगे लिंक, तो आप यहाँ पे पेस्ट करते हैं, ये मैंने पेस्ट किया। अब यहाँ पे भी ऑप्शन दिखाता है कि आपको किस फॉर्म में लिखना है, किस स्टाइल में लिखना है, कौन से कलर में लिखना है। ये देखिए चेंज होता जा रहा है। और ब्लू लाइन पेपर चाहिए, वाइट पेपर चाहिए, वाइट पेपर आ गया। तो पेपर को देखिए कितना रियल दिखाया हुआ है कि ऐसा लगे कि सच में स्टूडेंट ने वर्क किया है, बट एक्चुअली सीधा वो कॉपी पेस्ट कर रहे हैं। जैसे ये देखो आप रेड में कन्वर्ट कर दिया। और प्लस आप यहाँ से इमेज भी इंपोर्ट कर सकते हैं और क्रॉप कर सकते हैं और अरेंज कर सकते हैं।
और बच्चे सोचते हैं यार क्या ही पता चलेगा टीचर को। अरे यार वो तुम्हारा टीचर है, वो कितने सालों से पेपर चेक कर रहा है और कितने हज़ार बच्चों के पेपर चेक कर चुका है और वो जानता है कि हैंड राइटिंग कैसी होती है, राइट। तो एटलीस्ट उसे बेवकूफ़ मत बनाओ। वो कई बार इग्नोर करता है आपका टीचर because वो नहीं चाहता आपका फ्यूचर ख़राब हो, और कई बार वो टीचर इजी भी होता है और वो टीचर सिंपली कहता है यार चलो छोड़ो बच्चे ही तो हैं। लेकिन बच्चे कई बार अपने आप को बहुत फास्ट फॉरवर्ड समझते हैं, वो सोचते हैं कि उनको ही ज़्यादा टेक्नोलॉजी का पता होता है। अरे वो जो तुम्हारा टीचर है ना, वो तुम्हारे सीनियर को भी पढ़ा रहा है, वो तुम्हारे जूनियर को भी पढ़ा रहा है, वो भी अपने आप को फास्ट फॉरवर्ड समझते हैं, टेक्नोलॉजी में हाई फाई समझते हैं। तो उनको सब तरह की नॉलेज होती है आपके टीचर को। ओके, तो गाइस अगर आज आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मुझे पता है स्टूडेंट को तो पसंद नहीं आई होगी, बट अगर फिर भी पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching the video.